दोस्तो रेल्वे में ट्रैवल करते वक्त अपने ट्रैक के किनारे पर ये FM का बोर्ड बना हुए तो देखा ही होगा लेकिन आखिर पट्र के किनारे पर इसका यूज क्या होता है देखें दोस्तो ये एक तरह का सेफटी बोर्ड भी माना जाता है और इसका मतलब फाउलिंग मार्ग भी होता है और इस FM बोर्ड को उस जगे बनाया जाता है जहां दो रेल्वे ट्रैक आपस में मिलते है या फिर क्रॉस करते है और दोस्तो जहां ये बोर्ड लगा होता है उसके 14 मीटर के दूरी पर ही दो ट्रैक आपस में मिलते हैं और इस बोर्ड को मेंली ट्रेन गार्ड के लिए ही बनाया जाता है क्योंकि जब ट्रेन मेंल लाइन से लूप लैन पर जाती है तो मेंल लाइन पूरी तरह से क्लियर रहे और ट्रेन का कोई भी कोच मेंल लाइन पर ना रहे यही बाद ट्रेन का गार्ड एंशॉर करके आगे लोको पैलेट को बताता है इस FM बोर्ड की वज़े से क्योंकि दोस्तो ट्रेन इतनी ज्यादा बड़ी होती है इसलिए आगे से तो लोको पैलेट इस चीज़ को एंशॉर नहीं कर सकता